आज के समय में हर कोई अपने अनुसार ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम लगवाने की राय देते हैं और हम बिना कुछ जाने ही ऑफ ग्रिड सोलर लगवा लेते हैं, जिसकी वजह से हमें आगे बहुत सारे खर्चों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आप पहले ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम के फायदे, नुकसान और सब्सिडी के बारे में सारी जानकारी जान ले, फिर सोलर लगवाए। इस वीडियो में आपको ऑफ ग्रिड की सारी जानकारी कम समय में मिल जाएगी। जैसे कि off grid solar system, solar panel, solar inverter और सोलर बैटरी से मिलकर बनता है। ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम का इस्तेमाल ऐसी जगह पर किया जाता है जहां पर बिजली कम समय के लिए आती है या फिर बिजली का कोई कनेक्शन नहीं हो। ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम में हमको बैटरी बैकअप मिलता है। ऑफ ग्रिड सिस्टम दिन के समय बिजली बनाकर सोलर इन्वर्टर की मदद से हमारे घर के सारे उपकरणों को चलाता है और साथ में बाकी बची बिजली को सोलर इन्वर्टर, सोलर बैटरी को चार्ज कर देता है। जब सोलर पैनल से बिजली बनना बंद हो जाती है, फिर सोलर इन्वर्टर, सोलर बैटरी से बिजली लेकर हमारे घर के सारे उपकरणों को चलाता है। यदि हम अपने घर के कम लोड वाले उपकरण जैसे पंखे, टीवी, लाइट इत्यादि चलाना चाहते हैं तो उसके लिए हमको 1100 VA का इन्वर्टर और एक बैटरी को लगवाना होगा। लेकिन यदि हमको बड़े उपकरण चलाने हैं जैसे फ्रीज, एयर कंडीशनर इत्यादि, तो उसके लिए हमको कम से कम 5000 VA का इन्वर्टर लगाना पड़ेगा और कम से कम चार बैटरियां लगानी पड़ेगी, तभी हम बड़े उपकरण इस सोलर सिस्टम से चला सकते हैं। अब बात आती है सोलर सिस्टम की बैटरियां कितने साल तक चलती है। जैसे कि बैटरी की लाइफ साइकिल ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन साल की होती है, उसके बाद में हमें फिर से बैटरियों को बदलना पड़ता है क्योंकि बैटरी बैकअप कम हो जाता है। अब जानेंगे ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम के फायदे। इस सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इस सोलर को लगवाने के बाद हमें किसी भी सरकारी बिजली की कोई जरूरत नहीं पड़ती। अब जानेंगे ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम लगवाने का नुकसान। जैसे इसमें केवल एक ही समस्या है, वो है बैटरियां। इन बैटरियों पर खर्च हमें हर तीन साल में करना पड़ेगा। अब बात आती है क्या ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम पर सब्सिडी मिलती है? इसका जवाब है हाँ, लेकिन सरकार सब्सिडी किलोवाट के अनुसार देती है। जैसे एक किलोवाट सोलर सिस्टम से लेकर तीन किलोवाट सोलर सिस्टम पर 40 प्रतिशत की सब्सिडी मिलती है और चार किलोवाट सोलर सिस्टम से लेकर 10 किलोवाट सोलर सिस्टम पर 20 प्रतिशत की सब्सिडी मिलती है और 10 किलोवाट सोलर सिस्टम से अधिक वाले सोलर सिस्टम पर कोई सब्सिडी नहीं मिलती। इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।